तो आज हम बनाने वाले हैं मूंग डाल का हलुआ बिना चासनी बनाए यह जो आप दाल देख रहे हैं यह मैंने इस रात में भुगोई थी और सुबह इसके छिलके उतार कर इसको दरदरा पीसा था क्यूंकि इससे कुछ और बनाने की सोच रही थी लेकिन बाद में मुझे फ तो सबसे पहले गैस पर पैन रखेंगे और इसमें एक चमस देजी घी डालेंगे जब घी गर्म हो जाए तो इसमें हम लोग पिसी हुई मूंगी डाल डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से घी में मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसमें देखिए लम तब ही ये एक्वल तरीके से घुन पाएगी अब करना क्या है कि जब ये दाल ठंडी हो जाए तो इसको मिक्सी के जार में डाल कर हमें पीस लेना है तो ये देखी ये इस फॉर्म में आ जाएगी अब इसको थोड़ा सा और भूनना है और इसके बाद फिर हम इसी में चीनी आप अपने सवादनुसा डालेंगे कोई कम भी फखाता है ज्याद म मिः फखाता है तो लो आप अपने कौरडिक बेख लें इसको अच्छे से चला दें और हम इसमें डालेंगे गर्म पानी ये एक काटोरी डाल थी तो मैंने इसमें 2-3 कब गर्म पानी डाला है इस इसमें हम डालेंगे food color पीले रंका और mix कर लेंगे अब हमको करना क्या है अब हम लोग इसे लिट से थोड़ी देर के लिए कबर कर देंगे अब हम इसमें पहले से ही रोष्ट की हुए घी में काजू और बादाम चॉपड करके डाल देंगे अब हम इसमें उपर से और गी डालेंगे पांच चम्मच या फिर जितना भी आपको इच्छा है आप इसमें डाल सकते हैं मूंग डाल हलवे में जितना भी घी डालो कम ही लगता है इसलिए आप अपने एक ओर्डिंग ही घी डालिए घी को अच्छी से मिक्स कर दीजी हलवे में और लीजी हमारा हलवा तयार है यह देखिए जितना अच्छा यह देखने में लग रहा है उतना अच्छा यह खाने में भी लगेगा तो चलिए सर्व कर लेते हैं तो कितना आसान है मुँग की दाल का हलुआ बनाना देखिए कितने जल्दी से फटा-फट से बनके तैयार हो गया अगर वीडियो पसंद आया तो प्लिस लाइक करना चैनल पर नए है तो प्लिस सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई